हेलो गाइस, आप लोग देख रहे हैं Rani seven double X sports and entertainment और आज हम बात करने जा रहे हैं WWE Survivor Series 2022 के बारे में, जो कि हमें अब से कुछ ही दिन बाद देखने को मिलेगी। और आज इस वीडियो के अंदर हम सर्वाइवर सीरीज़ के तमाम मैचेस और बैकिंग ऑड्स के मुताबिक, जो फाइनल ऑलमोस्ट बैकिंग ऑड्स हैं उनके मुताबिक कौन से सुपरस्टार जो हैं वो अपने मैचेस के अंदर जीतेंगे और क्या सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर हमें कोई बड़ा रिटर्न होते हुए दिखाई देगा, तो इन तमाम पॉसिबिलिटीज़ के ऊपर हम आज डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों, इस साल की सर्वाइवर सीरीज़ जो है वो पिछली सर्वाइवर सीरीज़, जितने भी अभी तक सर्वाइवर सीरीज़ के प्रीमियम लाइव इवेंट या फिर पे पर व्यू हो चुके हैं, इन तमाम सर्वाइवर सीरीज़ के मुकाबले में ये सर्वाइवर सीरीज़ जो है वो काफ़ी हद तक डिफरेंट होने वाली है, क्योंकि इस साल सर्वाइवर सीरीज़ का जो थीम है वो वॉर गेम्स के ऊपर है और इसी वजह से हमें इस साल की सर्वाइवर सीरीज़ की लुक जो है वो काफ़ी हद तक डिफरेंट देखने को मिलेगी पिछली कुछ सर्वाइवर सीरीज़ के मुकाबले में। सबसे पहले सर्वाइवर सीरीज़ की 2022 सर्वाइवर सीरीज़ वॉर गेम के अंदर हमें सबसे पहला जो मैच देखने को मिलेगा वो होगा the phenomenal AJ Styles versus Finn Balor के दरमियान। और रिंग साइड के ऊपर हमें काफ़ी हद तक चुलमुल यानी कि इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलेगी दोनों टीमों की तरफ से, क्योंकि एक तरफ जो है वो एजे स्टाइल की टीम होगी द ओरिजिनल क्लब, और दूसरी तरफ जो है वो फिन बैलर की जजमेंट होगी। लेकिन मैच तो ये सिंगल्स मैच है, लेकिन क्योंकि इन दोनों ग्रुप आमने सामने होंगे एक तरह से और काफ़ी हद तक हमें इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल सकती है। लेकिन इस प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर एजे स्टाइल अपने पिछले एक जो स्ट्रीक उनकी हारने की चलती आ रही है, ख़ास तौर पे सिंगल स्ट्रीक जो कि वो प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर काफ़ी अरसे से हारते आ रहे हैं, वो स्ट्रीक उनकी इस सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर एंड हो जाएगी, क्योंकि बैकिंग ऑड्स के मुताबिक एजे स्टाइल जो हैं वो इस मैच के अंदर फिन बैलर को हरा देंगे। इसके बाद जो अगला मैच हमें देखने को मिलेगा वो होगा वुमेंस वॉर गेम मैच, और इस मैच के अंदर एक तरफ जो है वो बियांका ब्लेयर की टीम है, दूसरी तरफ जो है वो बेली की टीम है, और ये प्रॉपर वॉर गेम होगी जिस तरह कि हमें एन एक्स टी के अंदर देखने को मिलती है, सब चीज़ें उसी तरह ही होगी। और इस मैच के अंदर जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो ये है कि हमें अभी तक बियांका ब्लेयर की टीम के फिफ्थ मेंबर का नहीं पता। रूमर्स तो काफ़ी ज़्यादा आ रहे थे, लेकिन उनमें जो टॉप रूमर है वो ये है कि हमें बेकी लिंच जो हैं वो रिटर्न करती हुई दिखाई दे सकती हैं और वो ज्वाइन कर सकती हैं बियांका ब्लेयर की टीम को अगेंस्ट बेली की टीम के ख़िलाफ़। और अगर ऐसा होता है, वैसे भी बैटिंग ऑड्स जो हैं वो ज़्यादा बियांका ब्लेयर की ही टीम को फेवर कर रहे हैं, लेकिन अगर ऐसा होता है तो हमें इस मैच के अंदर बेली की टीम की हार जो है वो ऑलमोस्ट कंफर्म ही पता चल जाएगी। और बैटिंग ऑड्स के मुताबिक इस मैच के अंदर बियांका ब्लेयर की टीम जो है, जो फेस टीम है, वो बेली की टीम को जो कि हील है उसको हरा देगी। इसके बाद जो हमें अगला मैच देखने को मिलेगा ये अभी तक ऑफिशियली कंफर्म तो नहीं हुआ है, और ना ही इन दोनों सुपरस्टार, जिन दो सुपरस्टार के दरमियान हमें ये मैच देखने को मिलेगा, ना ही इन दोनों ने आपस में एक दूसरे को चैलेंज किया है। लेकिन ये मैच हो सकता है हमें एग्जैक्टली सर्वाइवर सीरीज़ के ही दिन ही कंफर्म होता हुआ दिखाई दे। ये मैच होगा bray Wyatt versus LA Knight के दरमियान, और जैसे कि आप लोगों को पता है कि इन दोनों की काफ़ी हद तक स्टोरी लाइन जो है खिंच आपस में चल रही है स्मैकडाउन के ऊपर, तो कहीं ना कहीं WWE जो है वो आने वाले टाइम के अंदर इन दोनों का मैच भी करवाएगी। और हो सकता है कि सर्वाइवर सीरीज़ जो है एग्जैक्टली वो प्लेस हो जहाँ पर एल नाइट और bray wyatt का हमें पहला मैच जो है वो फ्यूड प्रॉपर वे में स्टार्ट होते हुए दिखाई दे, जहाँ पे दोनों अपना पहला मैच wrestle करें। और अगर ऐसा होता है तो बैटिंग ऑड्स के मुताबिक इस मैच के अंदर bray wyatt जो हैं वो जीत जाएंगे। क्लियरली फेवरेट हैं एल नाइट के ख़िलाफ़। और हो सकता है इस मैच के अंदर, वैसे तो बैटिंग ऑड्स तो bray wyatt को ही सपोर्ट कर रहे हैं ज़्यादा, लेकिन हो सकता है हमें इस मैच के अंदर कोई शॉकर, अगर ये मैच हुआ तो कोई शॉकर भी देखने को मिले, शायद bray wyatt की जगह एल नाइट जो है वो bray wyatt को हरा दे, एक तरीके से शॉक कर दें, क्योंकि bray wyatt का करैक्टर जो है वो काफ़ी क्रीपी और मिस्टीरियस सा है, जो कि एक तरफ वो आ, मतलब अच्छे भी बनना चाह रहे हैं, दूसरी तरफ वो हील भी बनना चाह रहे हैं। तो wwe जो है bray wyatt की बुकिंग जो है वो काफ़ी हद तक डिफरेंट कर सकती है सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर, अगर इन दोनों का मैच जो है वो होता है। इसके अलावा जो अगला मैच हमें देखने को मिलेगा wwe के प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर, और ये मैच ऑफिशियली कंफर्म है। ये मैच होगा एक triple threat match for WWE United States championship, और इस मैच के अंदर सेथ रॉलिंस जो हैं वो अपने टाइटल को डिफेंड करेंगे against Bobby Lashley and Austin Theory. और अगर मैं बैटिंग ऑर्डर के हवाले से बात करूं तो इस वक्त सेथ रॉलिंस जो हैं वो इन दोनों सुपरस्टार के ख़िलाफ़ क्लियरली फेवरेट हैं, बॉबी लैशली और ऑस्टिन थ्योरी के ख़िलाफ़। लेकिन इस मैच के अंदर हमें जो क्लियर डोमिनेंस दिखाई देगी वो बॉबी लैशली की तरफ से दिखाई देगी। और हो सकता है इस मैच के अंदर अगर wwe जो है वो आने वाले टाइम के अंदर brock lesnar का और बॉबी लैशली का एक मैच और हमें यकीनन देखने को तो ज़रूर मिलेगा। और अगर wwe इस मैच को रॉयल रंबल में करवाने का सोच रही है तो हो सकता है हमें ये इस मैच के अंदर brock lesnar की कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट दिखाई दे, क्योंकि ये मैच जो है वो नो डिस्क्वालिफिकेशन मैच है और वैसे भी सर्वाइवर सीरीज़ जो है वो एक बड़ा प्रीमियम लाइव इवेंट है wwe का। और अगर brock lesnar जो है वो हो सकता है अपना रिटर्न करें और साथ में बॉबी लैशली को अगेन यूनाइटेड स्टेट्स टाइटल जो है वो कॉस्ट करवा दें, जैसे उन्होंने पहले मंडे नाइट रॉ के ऊपर कॉस्ट करवाया था सेथ रॉलिंस के अगेंस्ट, तो इस तरह का भी कोई सिनेरियो हमें शायद देखने को मिल जाए। लेकिन अभी तक जो बैटिंग ऑर्डर की सिचुएशन है, नंबर वन पे सेथ रॉलिंस हैं जो कि सक्सेसफुली अपने टाइटल को रिटेन कर लेंगे, नंबर टू पे बॉबी लैशली और नंबर थ्री जो सबसे कम चांसेस हैं वो ऑस्टिन थ्योरी के नज़र आ रहे हैं। बहरहाल दोस्तों, अगर इन बैटिंग ऑर्डर के अंदर कुछ भी चेंजेस आए तो मैं किसी न किसी शॉर्ट वीडियो के थ्रू सर्वाइवर सीरीज से पहले आप लोगों को बता दूंगा। और सेकेंडली ये जो मैच के ऑर्डर है ये मैं अपने पास से भी दे रहा हूँ। wwe के जब सर्वाइवर सीरीज स्टार्ट होगी तो मैच का ऑर्डर ये नहीं होगा, हो सकता है हमें सबसे पहले वुमेंस वॉर गेम देखने को मिले, उसके बाद एरिया स्टाइल का मैच हो, अगर bray wyatt का मैच हुआ तो ये भी हमें बीच में ऐड होता हुआ दिखाई देगा, साथ में यूनाइटेड स्टेट्स चैम्पियन वाला। तो ये ऑर्डर जो है हमें ऑलमोस्ट जो है वो एग्जैक्टली उसी दिन पता चलेगा जिस दिन सर्वाइवर सीरीज़ जो है वो स्टार्ट होगी।
इसके बाद जो अगला मैच हमें देखने को मिलेगा वो होगा W W E SmackDown women championship के लिए और इस मैच के अंदर ronda rousey जो है वो अपने टाइटल को डिफेंड करेंगी अगेंस्ट शॉक्सी और इस मैच के अंदर हमें एक बड़ा रिटर्न होते हुए भी दिखाई दे सकता है जो कि होगा शार्लेट फ्लेयर का, जो कि अर्लियर जब wrestlemania के बाद हमें wrestlemania बैकलैश देखने को मिला था तब से गायब हैं। और हो सकता है कि अब सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर, क्योंकि survivor series premium live event जो है वो काफ़ी एक बड़ा wwe इसको पे पर व्यू मानती है, तो हो सकता है इसके अंदर हमें शार्लेट फ्लेयर का ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स मंथ के बाद रिटर्न देखने को मिले और वो डेफिनेटली ronda rousey को है वो किसी ना किसी तरीके से आके अटैक करेंगी, क्योंकि ronda rousey ने ही उनको हरा के स्मैकडाउन वुमेन चैम्पियनशिप को जीता था। अगर मैं बैटिंग ऑड्स के हवाले से बात करूँ तो इस मैच के अंदर अभी तक जो है बैटिंग ऑड्स वो क्लियरली फेवर कर रहे हैं ronda rousey को। ronda rousey अपने इस मैच के अंदर शॉक्सी को आसानी से हरा देंगी। और अब हम बात करेंगे अपने वीडियो के फाइनल और सर्वाइवर सीरीज़ के फाइनल मैच के ऊपर, जो कि हमें देखने को मिलेगा war games match between the Bloodline versus the Brawling Brutes, Kevin Owens and Drew McIntyre. और इस मैच के अंदर हमें काफ़ी ज़्यादा फिजिकलिटी भी दिखाई देगी और केविन ओवेंस और सैमी ज़ेन जो हैं ये दोनों जो हैं वो सर्वाइवर सीरीज़ के इस मैच के अंदर होने वाले हैं मेन प्लेयर, और अपनी टीम को जितवाने में इन्हीं दोनों सुपरस्टार का हाथ होगा। अगर मैं बैटिंग ऑड्स के हवाले से बात करूं तो इस वक्त जो है वो ज़्यादा बैटिंग ऑड्स जो हैं वो फेवर कर रहे हैं ट्राइबल चीफ roman reigns की ब्लड लाइन को, लेकिन जो सामने टीम है शेमस की ब्रॉलिंग ब्रूट्स, ड्रू मैकइंटायर और केविन ओवेंस की टीम, इसके भी नंबर इतने कम नहीं है, आसपास ही हैं। और सर्वाइवर सीरीज़ के दिन हमें एग्जैक्टली पता चलेगा कि क्या roman reigns सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर as a head of the table walk out करेंगे सर्वाइवर सीरीज़ से, या फिर roman reigns जो हैं वो अपनी पहली लॉस कंसिडर करेंगे against the Brawling Brutes, Drew McIntyre और केविन ओवेंस। बहरहाल दोस्तों बैटिंग ऑर्डर के अंदर अगर ज़रा से भी चेंजेस आए तो मैं आप लोगों को न्यू वीडियो के अंदर बता दूंगा। मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।